नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, इस वीडियो को हम वहीं से शुरू करेंगे जहां पर हमने Part 1 को ख़त्म किया था। Mani Ratnam सर की जर्नी इतनी बड़ी है कि हमें वीडियो को दो पार्ट में रिलीज़ करना पड़ा। सो अगर आपने Part 1 को अभी तक नहीं देखा है तो पहले उसे ज़रूर देख लें, link आपको ऊपर आई बटन पर दी गई है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। बहरहाल, अब तक हमने जाना था कि Mani Ratnam sir as a consultant अपनी जॉब छोड़कर डिसाइड कर चुके थे कि उन्हें फिल्म मेकर ही बनना है। हालांकि जिस फिल्म के लिए उन्होंने अपनी जॉब छोड़ी थी वो बीच में ही डब्बा बंद हो गई, लेकिन Mani Ratnam ने ये ठान लिया था कि वे इंडस्ट्री को कुछ नया देंगे। इन्होंने पाया कि लोग फिल्म मेकिंग के लिए अमेरिकन मैगजीन पर कुछ ज़्यादा ही डिपेंडेंट थे और ये बात इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही थी। भारती राजा के बालाचंद्रन और महेंद्रन जैसे डायरेक्टर को छोड़कर इन्हें बाकी सभी फिल्मों से डिसअपॉइंटमेंट ही फील होती थी। इसके बाद ये निकल पड़े अपनी तरह की फिल्में बनाने। उस समय पीसी श्रीराम और पी वासु जैसे इनके दोस्तों ने भी फिल्म मेकिंग फील्ड में जाने का अपना इंटरेस्ट दिखाया। हाथों में अपनी स्क्रिप्ट लेकर ये अपने तीनों फेवरेट डायरेक्टर के पास पहुंचे और इन तीनों डायरेक्टर्स ने ही इनकी कहानी में कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया। ये और आज के समय के दिग्गज प्रोड्यूसर पीसी श्रीराम अपनी कहानी के लिए 20 से अधिक लोगों को अप्रोच कर चुके थे, मगर कहीं पर भी बात नहीं बनी। एट the last Mani Ratnam के अंकल ने ही इस फिल्म को प्रोड्यूस करने के लिए हामी भरा, इस कंडीशन पर कि फिल्म को एक लिमिटेड बजट में बनाया जाएगा और ये एक कन्नड़ा फिल्म होगी। ये फिल्म थी पल्लवी अनुपल्लवी। इसके हीरो थे अनिल कपूर। ये एक यंग लड़के और एजेड वुमेन के बीच की कहानी थी। फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रही, मगर कर्नाटक स्टेट की तरफ से Mani Ratnam को बेस्ट स्क्रीन प्ले राइटर का अवार्ड मिल चुका था। यहाँ पहली बार इन्होंने दिग्गज म्यूजिक डायरेक्टर इलैयाराजा के साथ काम किया। इसी फिल्म से खुश होकर प्रोड्यूसर पीजी जॉन ने इन्हें एक मलयालम फिल्म उनारू को डायरेक्ट करने का न्योता दिया। फिल्म के हीरो मोहनलाल थे और ये एक यूनियन लीडरशिप के इर्द गिर्द लिखी हुई कहानी थी। फिल्म की असफलता इन्हें तमिल सिनेमा की ओर रुख करा गई। इसके बाद साल 1985 की पावल निलावू और साल 1985 की इदाया कोविल बॉक्स ऑफिस पर सक्सेसफुल ग्रॉसर बन चुकी थी। फिर आई वो फिल्म जिसने Mani Ratnam को तमिल इंडस्ट्री का मोस्ट लीडिंग डायरेक्टर कंसीडर करवा दिया। ये फिल्म थी साल 1986 की मौन रागम। फिल्म में अर्बन कहानी को रियलिस्टिक मैनर में पेश किया गया था। ये न्यूली कपल की एक फिक्शनल कहानी थी जिसे क्रिटिकली खूब सराहा गया और ये फिल्म कमर्शियली भी हाईली सक्सेसफुल रही। इवन फिल्म का तेलुगु डब वर्जन भी हिट रहा। Mani Ratnam एक सेंसेशनल डायरेक्टर बन चुके थे और इस फिल्म को नेशनल अवार्ड भी मिला। इसी के चलते इन्हें दिग्गज एक्टर कमल हसन के साथ अगली फिल्म में काम करने का मौका मिला। ये फिल्म थी नायकन। इसे आज गैंगस्टर क्राइम जॉनर में एपिक का तगमा मिला हुआ है। ऐसा माना जाता है कि गैंगस्टर क्राइम फिल्मों का ट्रेंड यहीं से आया। कमल हसन इस फिल्म में वरदा राजन मुडालियल के रोल में थे। फिल्म ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही और इस फिल्म को 3 नेशनल अवार्ड से नवाजा गया। इवन ये फिल्म उस साल भारत की तरफ से ऑस्कर्स में ऑफिशियल एंट्री थी। इसी तरह साल 1988 में रिलीज हुई अग्नि नक्षत्रम दो स्टेप ब्रदर्स की कहानी थी, जो कि बॉक्स ऑफिस पर क्रिटिकली और कमर्शियली सक्सेसफुल रही। साथ ही साथ ये फिल्म अपने गाने, टेक्निकल डिपार्टमेंट और कैमरा फ्रेम्स के चलते खासा चर्चा में रही। तमिल, कन्नड़ा और मलयालम के बाद इन्होंने नागा अर्जुन को लेकर अपनी पहली तेलुगु फिल्म बनाई। ये फिल्म थी गीतांजलि। ये कहानी थी दो ऐसे लोगों की जो अपने टर्मिनल डिसीज के चलते सफर कर रहे थे। ये फिल्म भी हाईली सक्सेसफुल और क्रिटिकली अक्लेम्ड फिल्म बनी। फिल्म को 6 नंदी अवार्ड मिले। साथ ही साथ इस फिल्म को एक नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया। नेक्स्ट इन्होंने साल 1990 में अंजलि नाम की फिल्म बनाई।
अगेन ये एक हार्ट टचिंग फिल्म थी। फिल्म की कहानी थी एक मेंटली चैलेंज लड़की की और उसके परिवार पर बीत रहे इमोशनल ट्रॉमा की। ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर ह्यूज सक्सेसफुल रही। फिल्म को 3 नेशनल अवार्ड मिले, साथ ही साथ ऑस्कर एंट्री में फिल्म को सेलेक्ट किया गया। दोस्तों उस दौरान Mani Ratnam की हर फिल्म अपने में इलैयाराजा का जबरदस्त म्यूजिक, यूनिक कहानी और गजब का टेक्निकल वर्क समेटे हुई थी। अब ये वो दौर था जहां पर हर बड़ा एक्टर इनके साथ काम करने की इच्छा रखता था, मगर इनका ड्रीम था कि ये रजनीकांत सर के साथ में काम करें। रजनीकांत सर जो हमेशा अपनी मांस मसाला फिल्मों का हिस्सा रहते थे, वहां Mani Ratnam चाहते थे कि ऑडियंस रजनीकांत सर को कमल हसन वाले जोन में देखे। Mani Ratnam ने रजनीकांत सर को कन्विंस कर भी लिया और फिल्म बनाई थलापति। दोस्तों साल 1991 में रिलीज हुई थलापति फिल्म में तमिल सुपरस्टार रजनीकांत और मलयालम सुपरस्टार ममूटी साथ में नजर आए थे। ये फिल्म हिंदू एपिक महाभारत का मॉडर्न डे एडॉप्टेशन था। फिल्म में दुर्योधन और कर्ण की दोस्ती के प्लॉट को दिखाया गया था। रजनीकांत सर को इस अवतार में ऑडियंस ने पहले कभी नहीं देखा। अपने एक्शन और मासी इमेज के विपरीत रजनीकांत सर इस फिल्म में नजर आए। दोस्तों 3 करोड़ के बजट में बनी ये फिल्म उस समय की तमिल इंडस्ट्री की मोस्ट एक्सपेंसिव फिल्म थी। फिल्म हाईली सक्सेसफुल रही और इस फिल्म को भी ढेरों अवार्ड्स मिले। ये फिल्म director mani Ratnam और दिग्गज म्यूजिक डायरेक्टर इलैयाराजा के साथ में आखिरी फिल्म थी। इसके बाद अपनी फिल्म रोजा के लिए Mani Ratnam सर ने as a music director A R Rahman साहब को सेलेक्ट किया। ऐसा कहा जाता है कि थलपति के प्रीमियर के दौरान एक पब में रहमान साहब का कॉन्सर्ट रखा गया था। रहमान, जिनका नाम उन दिनों दिलीप हुआ करता था, उन्हें बुलाया भी इसीलिए गया था ताकि Mani Ratnam सर की नजर उन पर पड़ सके। जब फिल्म का प्रीमियर खत्म हुआ तो ए आर रहमान यानी कि दिलीप ने Mani Ratnam को बधाई दी। उन्हें नहीं पता था कि Mani Ratnam उन्हें बहुत देर से नोटिस कर रहे थे। Director Mani Ratnam A R Rahman से इतना इंप्रेस हुए कि उन्होंने रोजा फिल्म के लिए ए आर रहमान को as a music director approach कर दिया। यहीं से इलैयाराजा सर ने Mani Ratnam की फिल्मों में म्यूजिक देना बंद कर दिया। दोस्तों ऐसा भी कहा जाता है कि रोजा फिल्म के प्रोड्यूसर से इलैयाराजा के अच्छे टर्म्स नहीं थे। एक ये भी वजह हो सकती है इस 10 साल लंबी जोड़ी के ब्रेक होने की। हालांकि इस पर Mani Ratnam सर का कहना था कि प्रोड्यूसर्स को ब्लेम करना सही नहीं है, हम हमेशा एक इंडिविजुअल पर रिलाई नहीं कर सकते। इसके बाद इलैयाराजा ने Mani Ratnam की फिल्मों में काम करने से मना कर दिया। दोस्तों रोजा फिल्म का म्यूजिक चार्टबस्टर रहा और यहीं से ए आर रहमान और Mani Ratnam ने साथ में काम करना शुरू कर दिया। हम कह सकते हैं कि अगर Mani Ratnam की filmography पर फिल्म बने तो इसके फर्स्ट हाफ में हमें इलैयाराजा का म्यूजिक और सेकंड हाफ में ए आर रहमान साहब का म्यूजिक देखने को मिलेगा। बहरहाल साल 1992 में रोजा रिलीज हुई। फिल्म को ट्रिमेंडस रिस्पांस मिला। फिल्म से लेकर फिल्म के गानों ने भाई साहब गर्दा उड़ा रखा था। देखते ही देखते फिल्म ने Indian Cinema में आइकॉनिक फिल्म का स्टेटस पा लिया। फिल्म को तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा और हिंदी में भी डब करके रिलीज किया गया था। सारी ही भाषाओं में फिल्म का डब वर्जन कमर्शियली सक्सेसफुल रहा और रोजा फिल्म ने अपनी हर स्टेट में कल्ट फॉलोइंग बना ली। Mani Ratnam 90 के दशक के वो डायरेक्टर बन चुके थे जिनका सिक्का लगभग सारी इंडस्ट्रीज पर चल रहा था। इसके बाद साल 1993 की थिरुडा थिरुडा भी हाईली सक्सेसफुल रही। दोस्तों back to back critically acclaimed और हाईली सक्सेसफुल फिल्म देने के बाद Mani Ratnam सर ने अपनी अगली फिल्म के लिए चियान Vikram को कास्ट करने का मन बनाया। फिल्म के लिए चियान Vikram को अपनी दाढ़ी और मूछें हटानी थी।
चूंकि Vikram उन दिनों दूसरे भी प्रोजेक्ट में काम कर रहे थे, इसलिए वे ऐसा कर नहीं सकते थे। Then ये रोल अगेन अरविंद स्वामी के पास गया। ये फिल्म थी बॉम्बे। ये एक हिंदू लड़के और मुस्लिम लड़की की कहानी थी। दोस्तों ये सब्जेक्ट सेंसिटिव था। फिल्म के रिलीज के वक्त एक ओर जहां Controversy हो रही थी, वहीं दूसरी ओर फिल्म के गाने चार्टबस्टर होकर टीवी से लेकर रेडियो पर धूम मचाते जा रहे थे। अरविंद स्वामी, Mani Ratnam और ए आर रहमान की जोड़ी फिर से काम कर गई। फिल्म ह्यूज ब्लॉकबस्टर रही और फिल्म को क्रिटिकली खूब सराहा गया। अगेन इस फिल्म को कल्ट स्टेटस मिला। हालांकि इस फिल्म से नाराज होकर कुछ लोगों ने Mani Ratnam के घर पर बम फेंक दिया। दोस्तों इस हादसे में Mani Ratnam और उनकी मेट को सीरियस इंजरी आई। बताया ऐसा जाता है कि इसके पीछे अल उमर गैंग का हाथ था। इन्होंने ब्रेक लेते हुए साल उन्नीस सौ सत्तानवे में इरुवर नाम की फिल्म बनाई। ये फिल्म एमजीआर साहब और जयललिता की लाइफ से इंस्पायर्ड थी। दोस्तों ये फिल्म भी सुपर डुपर हिट रही और इस फिल्म को दो नेशनल अवार्ड मिले। इनकी अलग कहानी, बेहतरीन म्यूजिक और Mani Ratnam सर की टेक्निकल डिपार्टमेंट में एक्सपर्टीज, ये Mani Ratnam सर की फिल्मों की पहचान बन चुकी थी। दोस्तों तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ा के बाद अब बारी थी अपनी पहली हिंदी फिल्म डायरेक्ट करने की। हालांकि इन्होंने रोजा और बॉम्बे के हिंदी डब वर्जन से हिंदी बेल्ट में नाम कमा लिया था। इनकी पहली हिंदी फिल्म के हीरो बने शाहरुख खान और ये फिल्म थी दिल से। भाई साहब फिल्म के गानों ने रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। छैया छैया से लेकर दिल से रे ऑलरेडी चार्टबस्टर हो चुके थे। जिया जले और ऐ अजनबी तू भी कभी आज भी अपनी कल्ट फॉलोइंग बनाए हुए हैं। इस फिल्म को भी कल्ट स्टेटस मिल चुका है। दोस्तों इनकी सन 2000 की फिल्म अलाई पायुथे एक रोमांटिक फिल्म थी। हाँ वही फिल्म जिसे आगे चल के साथिया के नाम से हिंदी में रीमेक किया गया। फिल्म ह्यूज सक्सेसफुल रही और यहीं से माधवन को एक रोमांटिक हीरो के तौर पर कोट किया जाने लगा। फिल्म की अपनी ह्यूज फैन फॉलोइंग है। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 100 दिनों का box office run time complete किया और आज भी इस फिल्म की अपनी ह्यूज फैन फॉलोइंग है। दोस्तों Mani Ratnam सर ने लगातार 15 साल बॉक्स ऑफिस पर सक्सेस डिलीवर करी। दोस्तों इनकी साल 2002 में रिलीज हुई कनाथिल मूथा मुत्तिल फिल्म को 9 नेशनल अवार्ड मिले। ये एक म्यूजिकल वॉर फिल्म थी जिसका जॉनर इंडिया में नया था। 2004 में इन्होंने एक बाइलिंगुअल फिल्म बनाई अयत्था इझतु। इस फिल्म को हिंदी दर्शक युवा के नाम से जानते होंगे। फिल्म के तमिल वर्जन में सूर्या, माधवन और सिद्धार्थ को, वहीं फिल्म के हिंदी वर्जन में अजय देवगन, अभिषेक बच्चन और विवेक ओबराय को कास्ट किया गया। दोस्तों इस फिल्म को भी क्रिटिक्स और ऑडियंस की तरफ से काफी ज्यादा पसंद किया गया। 2007 में इनकी फिल्म रिलीज हुई गुरु। Mani Ratnam ने अभिषेक बच्चन पर भरोसा जताकर उनके करियर की बेस्ट फिल्म निकलवा दी। ये फिल्म धीरूभाई अंबानी की लाइफ से इंस्पायर्ड थी। 22 करोड़ के बजट में बनी इस फिल्म ने छियासी करोड़ की कमाई करके दिखाई। ये फिल्म क्रिटिकली, कमर्शियली और म्यूजिकली सुपरहिट फिल्म थी। नेक्स्ट इन्होंने 2010 में बाइलिंगुअल फिल्म बनाई रावणन, या फिर यूं कहें कि रावण। फिल्म के तमिल वर्जन में चियान Vikram और हिंदी वर्जन में अभिषेक बच्चन को कास्ट किया गया। ये फिल्म रामायण का मॉडर्न डे एडॉप्टेशन था। फिल्म कमर्शियली तो उस लेवल की सक्सेस डिलीवर नहीं कर पाई, मगर क्रिटिकली इस फिल्म को काफी ज्यादा सराहा गया। इसके बाद इन्होंने कडल, ओ काडल कनमनी, कंत्रू वेलियादाई और चेक्का चिंता वानम जैसी फिल्में बनाई। फिलहाल अब ये अपनी फिल्म ponniyin selvan को लेकर खासा चर्चा में है। ये फिल्म चोल साम्राज्य पर बेस्ड होगी, जिसे कि दो पार्ट में रिलीज किया जाना है। तो दोस्तों ये रहा Mani Ratnam सर पर हमारा एक डिटेल वीडियो। आपको हमारी मेहनत कैसी लगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किसके ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।